युआन कहते हैं हम एक दूसरे के साथ रहेंगे तो एक दूसरे को जानने भी लगेंगे, अब मुझे अपना फ़ोन दो। शनन कहता है तुम्हें क्या करना है? युआन अपने नंबर लिख देता है और कहता है ये मेरे प्राइवेट नंबर है, तुम अगर मुझे कांटेक्ट करना चाहो तो कर सकते हो। शनन रूम में वापस आ जाता है। फूचिंग कहता है तुम आ गए? शनन कहता है हाँ, मुझे कुछ सामान लेने जाना था। फूचिंग कहता है क्या इस दुकान वाले ऑर्डर भी करते हैं? तुम्हें याद रहा कि मुझे मोचा केक कितना पसंद है, थैंक यू। ओह, लगता है तुमने अपने लिए भी अपना फेवरेट स्ट्रॉबेरी केक मंगाया है। शनन सोचता है ओह, तो मोचा केक के नीचे स्ट्रॉबेरी केक भी था जो कि चियोंग मेरे लिए लाया है। कितनी अजीब बात है, ये स्ट्रॉबेरी आज कुछ ज़्यादा ही टेस्टी लग रही है। युआन शाम को घर आता है। उसका ड्राइवर कहता है आपने आज बहुत पी रखी है, क्या मैं आपको सहारा दूँ चलने के लिए? युआन कहता है कोई ज़रूरत नहीं है। युआन घर में एंटर होता है तो देखता है शनन और फूचिंग उसके लिए सेलिब्रेट करते हैं और कहते हैं हैप्पी बर्थडे। युआन कहता है ये किसका आइडिया था? फूचिंग कहता है अभी तक सरप्राइज ओवर नहीं हुआ है। शनन एक हारमोनियम बजाता है, ओह sorry I mean piano. Fucheng Yuan के लिए केक लेकर आता है और युआन से कहता है तुम इतने अकड़ के साथ क्यों खड़े हो भैया, केक काटो ना, मैं लाइट चालू करके आता हूँ। शनन कहता है ये केक मैंने और फूचिंग ने मिलकर बनाया है, तुम्हें बिल्कुल भी इमोशनल फील नहीं हो रहा। युआन कहता है पता नहीं क्यों पर मुझे तो कुछ भी फील नहीं हो रहा। शनन युआन का हाथ ग्रैब करता है और उसे एक रूम में ले जाने लगता है। युआन कहता है ये तुम क्या कर रहे हो? शनन कहता है हम केक काटने जा रहे हैं, मैं आपको मेरा और फूचिंग का दिल तोड़ने नहीं दूंगा। फूचिंग कहता है आओ ब्रदर। वहाँ बढ़िया माहौल बना हुआ होता है पार्टी का। फूचिंग कहता है चलो अब केक काटो ब्रो। युआन कहता है अगर तुम्हें केक ही खाना है तो उसे खुद ही काट लो ना। फूचिंग कहता है नहीं, पहला केक का बाइट बर्थडे बॉय खाता है। शनन कहते हैं हाँ ऐसा ही रिवाज है। युआन कहता है क्या तुमने खाना खाया? शनन कहता है अभी तक नहीं। युआन कहता है तो चलो साथ में खाना खाते हैं। शनन युआन से कहता है आज शराब मत पियो, तुमने बहुत पी रखी है, इससे अच्छा है तुम दूध पी लो। युआन ओप्पा। शनन के मुंह से ओप्पा वर्ड सुनकर युआन को वियर्ड फील होता है। फूचिंग कहते हैं ब्रदर क्या ये टेस्टी है? युआन कहते हैं हाँ, ये तुमने कौन से रेस्टोरेंट से मंगाया है? फूचिंग कहते हैं ये शनन ने अपने हाथों से बनाया है। शनन कहते हैं तुम खा क्यों नहीं रही, ये पूरी टेबल मैंने अपने दिल से सजाई है। फूचिंग युआन को बर्थडे गिफ्ट देता है।
युआन देखता है ये गिफ्ट एक टाई होता है। युआन सोचता है फूचिंग ने ये टाई पहले शनन को पहनाकर देखी होगी। युआन कहता है थैंक यू ब्रदर, मुझे ये बहुत पसंद आया। शनन युआन को गिफ्ट नहीं देता है, इसके बजाय वह एक गेस्ट रूम में जाकर सोचने लग जाता है, मैं उसे गिफ्ट दूं या ना दूं, वो सिर्फ मेरा टास्क है। नहीं, पर वो एक इंसान भी तो है। मेरे पास अभी भी आधा घंटा पड़ा है, उसका बर्थडे अभी तक ख़त्म नहीं हुआ है। शनन युआन के रूम में आता है और कहता है क्या तुम सो गए हो? वह देखता है युआन सामने सो रहा है। शनन युआन को टच करने ही वाला होता है कि युआन उसका हाथ ग्रैब करता है और कहता है तुम इतनी देर से मुझे घूरे क्यों जा रहे थे? शनन कहता है तुम बहुत सुंदर हो। युआन कहता है क्या तुम इसीलिए आए थे? शनन कहता है ऑफ कोर्स नॉट, मैं तो तुम्हें गिफ्ट देने आया था, मैं तुम्हें देना भूल गया था। शनन एक ग्लोब को चालू करता है और उसमें से बहुत सारी लाइट रिफ्लेक्ट होने लगती है, बिल्कुल आसमान जैसा नज़ारा बन जाता है। शनन कहता है मैं ये नज़ारा तुम्हारे साथ देखना चाहता था। युआन कहता है तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मैं ये सब तुम्हारे साथ देखूंगा? शनन युआन की ओर झुकता है। युआन कहता है तुम चाहते क्या हो? शनन पीछे हटता है और कहता है देखो नज़ारा कितना मज़ेदार है ना। युआन कहता है मैंने तुम्हें वार्न किया था कि मेरे नज़दीक मत आओ, मैं बहुत ही डेंजरस हो सकता हूँ। शनन कहता है क्या कह रहे हो तुम? युआन शनन को पिन करता है और कहता है अब तुम्हारी जबान क्यों नहीं, पहले तो कितना बोल रही थी। शनन कहता है तुम्हें क्या लगता है कि तुम क्या कर रहे हो? युआन शनन को किस करता है। वह इससे आगे बढ़ने ही वाला होता है कि तभी वहाँ उसका भाई दरवाजे पर नॉक करता है और कहता है ब्रदर क्या तुम सो रहे हो? युआन कहते हैं तुम अभी तक सोए नहीं चेंग? फूचेंग कहता है सोफे पर मत सोना भैया, तुम्हें ठंड लग जाएगी। शनन कहता है फूचेंग। फूचेंग कहता है तुम यहाँ क्या कर रहे हो शनन? युआन शनन के मुंह पर हाथ रखता है और कहता है तुम्हें क्या चाहिए? शनन कहता है तुम मेरे मुंह को कवर क्यों कर रहे हो? क्या तुम्हें डर है कि फूचेंग को पता लग जाएगा? फूचेंग कहता है भैया और शनन तुम दोनों क्या कर रहे हो? शनन कहता है मैंने तुम्हारे इतने राज छुपाए हैं तो ये राज भी छुपा ही लूँगा, पर तुम इसके बदले में मुझे कुछ दोगे, प्रॉमिस करो। युआन कहता है मैं बता दूंगा चेंग को कि तुम मुझे आधी रात को ढूंढते हुए आए थे। शनन कहता है वो तुम पर भरोसा नहीं करेगा, मैं उसे बता दूंगा कि तुमने शराब के नशे में मेरे जैसे भोले भाले इनोसेंट लड़के को, ही भगवान, अगर मैं उसे ये सब बताऊंगा तो वो क्या सोचेगा। फूचेंग कहता है ब्रदर और शनन। युआन कहता है ओके मैं तुम्हें प्रॉमिस करता हूँ, पर उसे कुछ भी मत बताना। फूचेंग कहता है तुम दोनों मुझे इग्नोर क्यों कर रहे हो? शनन कहते हैं मैं तो युआन को गिफ्ट देने आया था, देखो ये लाइट अच्छी है ना। फूचेंग कहता है तुम दोनों के बीच में लड़ाई हुई थी क्या? शनन कहता है नहीं, युआन ने कुछ ज़्यादा ही पी ली थी और, और कुछ भी नहीं हुआ। अगले दिन का सीन, शनन और युआन सेल्फ स्टडी के टाइम एक दूसरे से खुसर पुसर बातें कर रहे होते हैं। शनन कहता है क्या तुम आज सुबह अपने भाई से मिलकर आए थे? फूचेंग कहता है हाँ, वो छः बजे घर से निकला था। मैंने उससे पूछा था कि तुमने ब्रेकफास्ट किया है कि नहीं, उसने कहा था नहीं, कंपनी में मुझे कोई काम है। शनन सोचता है युआन को अपने काम से बहुत प्यार है। युआन को शनन एक मैसेज भेजता है कि युआन, मैंने तुम्हें सुबह गुड बाय भी नहीं कहा, मैं कल रात तुम्हारे घर पर सो गया था और इसलिए तुम्हें परेशानी हुई। तभी वहाँ टीचर आता है और कहता है फ़ोन इधर दो। फूचेंग कहता है मैंने तुम्हें कहा भी था पर तुमने ध्यान ही नहीं दिया। शनन कहता है कोई बात नहीं, मैं स्कूल खत्म होने के बाद उससे ले लूँगा। तभी वहाँ फेंचियाओ आता है और कहता है मुझे देखकर तुम्हें कैसा लग रहा है? शनन कहता है क्या कहना चाहते हो, तुम्हें हुआ क्या, ऐसे क्यों एक्ट कर रहे हो जैसे कि मैंने तुम्हें बुली किया है? फेंचियाओ कहता है तुमने मुझसे दोस्ती तोड़ी क्योंकि तुम्हें तो इस लड़के के बड़े भाई को पटाना था, है ना? तुम मुझसे बाहर मिलो। फूचेंग कहते हैं अब हम क्या करें, क्या तुम सच में वहां जा रहे हो? शनन कहता है मैं कोई मूर्ख नहीं हूँ। शनन डरने का नाटक करता है और कहता है अब मैं क्या करूँ फूचेंग, मुझे बहुत डर लग रहा है। फूचेंग कहता है डरो मत, मैं तुम्हें एक आइडिया देता हूँ। शनन कहता है हाँ चलो उन्हें मार देते हैं। फूचेंग कहता है ये तुम क्या कर रहे हो, ये इलीगल है। शनन सोचता है मुझे बुरा लग रहा है इस लड़के को पागल बनाते हुए। फूचेंग कहता है मैं ड्राइवर को कह देता हूँ तो वो तुम्हें ले जाएगा, लेकिन वहाँ भी तुम सेफ नहीं हो, तुम मेरे घर क्यों नहीं रहते? शनन कहता है कोई बात नहीं, मैं संभाल लूँगा। शनन सोचता है मैं इस फेंचियाओ का क्या करूँ, वो मेरे घर का पता जानता है, इसलिए मुझे वहाँ से मूव करना होगा। स्कूल ख़त्म होने के बाद ऑफिस से शनन अपना फ़ोन लेकर आता है और देखता है युआन ने उसे मैसेज किया होता है कोई बात नहीं। युआन कहता है तुम क्या देख रहे हो? फूचेंग कहता है ये मैथ्स प्रॉब्लम मुझसे हो ही नहीं रही, क्या तुम मेरी मदद करोगे? शनन कहते हैं हाँ तुम्हारे घर चलते हैं। दरवाजे पर किसी की दस्तक होती है। शनन गेट खोलता है और कहता है गुड इवनिंग युआन। युआन कहता है तुम? शनन कहते हैं मैं और फूचिंग यहाँ होमवर्क करने आए हैं। युआन शनन का हाथ ग्रैब करता है और उसे बालकनी में लेकर आता है और कहता है देखो मैं कल रात बहुत ही ज़्यादा पी रखा था। शनन कहता है ओ तो तुम पीने के बाद ऐसे ही हर किसी को किस करते हो क्या? और वैसे भी तुमने मुझे एक प्रॉमिस भी किया था। युआन कहता है तुम्हें क्या चाहिए बताओ।
जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करके जाना प्यारे व्यूअर्स। आज के लिए बस इतना ही। कल हम फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ। तब तक देखते रहिए, बने रहिए Nik Explained पर।